Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेमेडी शेयर कर रही हूँ, पर यह जितनी सिंपल है उतनी ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। चीज़ें आपको अपने घर में ही मिल जाएगी। बाल होंगे लंबे, घने, मजबूत, मुलायम, उसके साथ साथ प्री मेच्योर ग्रे हेयर भी ट्रीट होंगे, पर धीरे धीरे। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहले लेना है पानी, ठीक है, लगभग एक बड़ा गिलास पानी का लेंगे। यहाँ पर प्लीज़ आपको हार्ड वाटर का यूज़ नहीं करना है। अब इसमें मैंने डाला है एक छोटा चम्मच चाय पत्ती का, और उसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पर दो पाउच ग्रीन टी के। चाय पत्ती और ग्रीन टी दोनों में ही कैफीन होता है। बालों की ग्रोथ के लिए, ये प्री मेच्योर ग्रे हेयर के लिए गज़ब का काम करती है। पर अगर ग्रीन टी आपके पास नहीं है, मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच डाला है चाय पत्ती का और एक चम्मच ही लगभग डाला है ग्रीन टी का। अगर आपके पास ग्रीन टी नहीं है तो आप लगभग दो छोटे चम्मच डालेंगे चाय पत्ती के, ठीक है। उसके बाद इसे रखेंगे गैस पर, गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे हमें अच्छी तरह से बॉईल करना है। ग्रीन टी और जो चाय की पत्ती है, चाय की पत्ती खास करके लोग सदियों से यूज़ करते हैं अपने बालों के लिए। अब क्या करेंगे, हम लेंगे लगभग एक बड़ा चम्मच चावल, मतलब rice का जो भी चावल हो आपके घर में, उसे आप वॉश कर लें और इसमें डाल दें। चावल बालों को, कोरियन जो है वो सबसे ज़्यादा बालों और अपने चेहरे पर चावल का यूज़ कर दिए और उनके बाल बुढ़ापे तक काले, घने, मजबूत, मुलायम रहते हैं। चावल जो है वो बालों को सिल्की भी बनाता है। उसके बाद इसे हम बॉयल करेंगे तब तक जब तक चावल पक जाए। हमें चावल को बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना है, इस बात का प्लीज़ ध्यान रखें। अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को बंद करेंगे। पाँच से सात मिनट लगभग बॉयल किया है मैंने इनको। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी चार से पाँच hibscus के फ्लावर्स। मेरे पास फ्लावर्स है तो मैं वो डाल रही हूँ, अगर आपके पास फ्लावर्स नहीं है तो आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे hibscus के फूलों का पाउडर, या फिर पत्तियों का हो तो वो भी डाल सकते हैं। दोनों ही बहुत ही यूज़फुल है, प्रीमेच्योर ग्रे हेयर को ट्रीट करते हैं, बालों को डीपली कंडीशनिंग करते हैं। अब इसे आपको ढककर एक से डेढ़ घंटे के लिए छोड़ देना है, कम से कम एक से डेढ़ घंटा। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। लगभग डेढ़ घंटे के बाद हम इसे छान लेंगे, ठीक है। आप जैसे कंफर्टेबल हो वैसे आप छान सकते हैं। अब क्या करना है आपको, थोड़ा सा मतलब लगभग आधी छोटी कटोरी हम लेंगे और उसमें हम डालेंगे एक चम्मच एलोवेरा जेल। यहाँ मैं readymade aloe vera gel use कर रही हूँ, चाहें तो प्लांट वाली भी आप यूज़ कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम, क्योंकि जो एलोवेरा जेल है वो हमारे बालों को नहीं सिर्फ कंडीशनिंग करती है बल्कि बालों के ग्रोथ के लिए भी बहुत ही अच्छी चीज़ है।
और हर एक के पास आसानी से मिल जाती है। अब इसमें आपको डालना है अपने पसंद का शैम्पू। देखिए, शैम्पू जितना माइल्ड होगा उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि शैम्पू अक्सर बालों को, हमारे बालों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो हम क्या करेंगे, जितना माइल्ड शैम्पू होगा उतना ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। अब क्या करेंगे, आप अपने पसंद का कोई भी शैम्पू लेंगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बालों में पहले अच्छी तरह से ऑयलिंग कर लें गुनगुने तेल से, उसके बाद दो से तीन घंटे छोड़ें या ऑयल आप ओवरनाइट रख सकते हैं। उसके बाद इस शैम्पू से आप अपने बालों को वॉश करेंगे और इस पानी से आप करेंगे हेयर रिंस। जब हम बाल धो लेते हैं उसके बाद लास्ट में आपको इसे डालना है। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई और फ्रीजी है तो आप इसमें एक छोटा चम्मच ग्लिसरीन का भी ऐड कर सकते हैं। कोई नुकसान नहीं देता है ग्लिसरीन, बल्कि बालों को डीपली मॉइस्चर करता है। ठीक है, इस रेमेडी को आप इस रेमेडी को आप वीक में दो बार यूज़ कर सकते हैं। पहले ऑयलिंग करें, उसके बाद जो मैंने शैम्पू बताया उससे वॉश करें और उससे हेयर रिंस करें। हेयर रिंस के बाद आप चाहें तो एक से दो मग पानी का डाल सकते हैं, नॉर्मल पानी का। ठीक है, और प्लीज़ मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.